मोहित, अब तक जो हमने पढ़ा है अलग अलग सोर्सेज से, लगभग कुछ 12 लाख आवेदन आ चुके हैं इसके लिए, हायर पेंशन के लिए। तो क्या फायदे हो सकते हैं हायर पेंशन के लिए किसी एक नौकरी पेशा के लिए अगर वो हायर पेंशन को चूज करते हैं इस नई स्कीम के तहत?
जी स्वाति, थोड़ी सी मुझे आवाज सुनने में प्रॉब्लम आ रही है, पर जहाँ तक मैंने आपको समझा कि क्या फायदे हो सकते हैं इस हायर पेंशन अमाउंट के, जो इतने आवेदन,
सकते हैं हाँ, हायर पेंशन के अंडर EPS.
हाँ जी, हाँ जी, जो क्या फायदे हो सकते हैं। देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये कि इसमें हर किसी को एक निर्णय करना होगा कि उन्हें एकमुश्त राशि चाहिए जो कि पीएफ विड्रॉल पे मिलती है या पीएफ के पूरा होने पर मिलती है, या फिर उन्हें मंथली आय चाहिए जो कि EPS के थ्रू मिलेगी, राइट। तो जहाँ पर आपको मंथली आय की दरकार है और आपको एकमुश्त आय की जरूरत नहीं है, बट आपको हर खर्चे निकालने के लिए आपको मंथली आय चाहिए, तो वहाँ पर आप EPS के लिए आवेदन करेंगे।
हाँ।
दूसरी बड़ी बात ये कि आजकल जो लाइफ एक्सपेक्ट एक्सपेक्टेंसी है वो बढ़ती जा रही है। तो अभी जो एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी है भारत की वो कुछ तिहत्तर साल की है और अट्ठावन साल के बाद आपको ये पेंशन आना शुरू होती है। तो अगर आपको लगता है और आपकी आ, आ, आपको लगता है कि आप बहुत साल जिएँगे और आपको हर साल के खर्चे निकालने हैं, तो एक तरह से अगर जितना ज्यादा आपकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी होगी उतना ही ज्यादा बेनिफिट आपको मिलेगा, because ये पेंशन उतने ही लंबे समय तक चलती रहेगी। तीसरा, मुझे कहीं कहीं लगता है कि पेंशन के जो दूसरे बेनिफिट्स हैं कि आपकी डेथ के बाद आपके स्पाउस को भी मिलेंगे, 25 साल तक की उम्र के आपके बच्चों को भी 25% पेंशन मिलती है, आपके नॉमिनी को भी मिल सकती है अगर ये दोनों नहीं है तो। तो वो सारी चीजें भी है कि आप की एक प्लानिंग के हिसाब से कि आपके बाद आपकी फैमिली को भी एक सुरक्षित आय मिलती रहे, उसको देखकर भी काफी लोग EPS का निर्णय कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात ये कि आप जब रेट्रोस्पेक्टिवली कंप्यूट करते हैं तो जिन जिन लोगों का रिटायरमेंट 2014 के आसपास कहीं हुआ है, जितना मैंने समझा और पढ़ा है, उन लोगों को इसमें काफी फायदा होगा अगर पुराने सारे कंप्यूटेशंस को मिलाया जाए और अगर किया जाए तो उन्हें काफी फायदा होगा और उनका जो रिटर्न है वो काफी बढ़ जाएगा। हालाँकि जैसे आपने पहले बताया, लेफ्ट पॉकेट राइट पॉकेट है, पैसा तो निकलकर पीएफ के बैलेंस से ही जाएगा, पर जो कंपाउंडिंग का इफेक्ट आएगा और जो पेंशन की रकम उन्हें मिलेगी वो काफी अच्छी हो जाएगी।